बेवफा फिर जो हुए वो।
हेलो,
हाय।
क्या बात है, आज ऑफिस नहीं आ रही हो?
बाज़ दफ़ा कुछ काम ऑफिस से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। एंड you know what, आज मेरा माहिर के साथ डिनर का प्लान है।
ओ, तो रात के डिनर की प्लानिंग, तैयारियां अभी से। गुड। वैसे मैं तो समझ रहा था कि शायद तुम डैड और सबीना आंटी की वजह से इस रिश्ते के लिए तैयार हुई हो, लेकिन यहाँ तो कहानी कुछ और है।
हम्म डैड के कहने पे जैसे तुम झटपट सवेरा से शादी के लिए मान गए, वो कहानी क्या है?
यार, she is nice girl, और इनकार करने की कोई वजह नहीं थी तो हाँ कर दी।
ठीक है, तुम कहते हो तो मान लेते हैं।
मान नहीं लेते, ऐसी ही बात है।
अच्छा ये बताओ कि मैं और माहिर डिनर पर जा रहे हैं, तुम ज्वाइन करोगे हमें?
हाँ, लेकिन अगर सवेरा आई तो।
हाँ, okay, I'll ask her.
मैं ऑफिस के लिए निकलता हूँ।
Okay, see you.
See you.
Please take good care of our permanent dealers. कल मशीनरी आ रही है, मुझे कम वक्त में ज्यादा काम चाहिए।
मैम, हम जो मशीनरी इंपोर्ट कर रहे हैं उसकी वजह से काफ़ी वर्कर बेरोज़गार हो जाएंगे।
मिस्टर मेहदी, बिजनेस सेंटीमेंट से नहीं चलता। मुझे कंपनी का प्रॉफिट देखना है। आप अपना काम देखिए प्लीज। अब आप लोग जा सकते हैं। हाँ, क्या प्लान है आज का?
मैम आपकी मीटिंग है मिसेस इफ्तिखार के साथ, मिसेस फैज़ान के साथ आपकी अपॉइंटमेंट है सिक्स पी एम वो आपका वेट कर रही हैं, तो काइंडली अगर आप फ्री हैं तो आप मुझे बता दें, मैं उन्हें इन्फॉर्म कर दूं कि आपकी मीटिंग डन है उनके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ बेटा फरियाल।
बाबा ना बाबा
क्या हुआ बेटा, तुम रो क्यों रही हो?
बाबा बाबा नाया।
क्या हुआ नाया को?
बाबा डकैत घर घुस आया, नाया को गोली लग गई है।
क्या?
बाबा जल्दी आ जाए प्लीज।
बस तुम फिक्र नहीं करो बेटा, मैं अभी आ रहा हूँ। कुछ नहीं होगा नाया को, कुछ नहीं होगा।
मीटिंग बिल्कुल ठीक गई।
यस मैम, माशाल्लाह।
गाड़ी कहाँ है?
जस्ट अ मिनट मैम, मैं करीम से पूछती हूँ।
Good afternoon ma'am. Good afternoon.
Ma'am मैं गार्ड से पूछती हूँ कि करीम सर कहाँ।
तुम्हें क्या हुआ आमिर?
आ जाओ आ जाओ,
इतनी बुरी हालत तुम्हारी कैसे हो गई?
तुम बैठो तो सही, फिर बताता हूँ, तुम बैठो प्लीज।
तुम बताओ तो मुझे।
मैं ठीक हूँ, जिंदा हूँ तुम्हारे सामने, don't worry.
तुम मुझे कॉल नहीं कर सकते थे? मैंने तुम्हें कितनी कॉल्स की आमिर, लेकिन तुम्हारा फोन ही बंद था।
कॉल करना चाहता था, तुम्हें बताना चाहता, लेकिन कैसे बताता? जिन्होंने ये हालत की है ना, वो फोन भी ले गए मेरा।
फिर थे कौन वो लोग?
I have no idea. उस दिन जब तुमसे फोन पे बात कर रहा था इवेंट पे आने के लिए, उसी वक्त हुआ ये घर के बाहर। खैर मेरी छोड़ो, तुम बताओ, तुम कैसी हो, सब ठीक है?
गुस्से में थी जब घर से निकल रही थी, सोचा था कि तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तुम्हारी हालत देख के रहम आ गया।
Thank God कि आपको मुझ पे रहम आ गया।
कुछ खाया तुमने?
नहीं, दिल नहीं किया मेरा।
Why not?
ऐसे ही अब तुम आ गए हो, मैं ऑर्डर करता हूँ कुछ।
ऑर्डर कर लेते, लेकिन मैं कुछ बना कर लेकर आती हूँ।
तुम क्या बनाओगी? हम ऑर्डर करते हैं ना।
भाई जब तक ऑर्डर आएगा तो मैं कुछ ले आती हूँ ना। मीनवाइल तुम रेस्ट करो, मैं लेकर आती हूँ कुछ।
ओके, तुम बना लोगी?
Yes, I will, don't worry.
राब्ता नहीं हो पा रहा उनसे। आप लेट हो रही है अम्मी, आप जाइए। जैसी मेरी उनसे कोई बात होती है मैं उनकी आपसे बात करवाता हूँ।
इररिस्पॉन्सिबिलिटी की लिमिट है, खुद भी गायब है और गाड़ी का भी पता नहीं।
अच्छा अम्मी आप परेशान मत हो, शायद कोई इमरजेंसी हो गई हो।
उसे कांटेक्ट हो तो उसे कहो फौरन आके मुझसे मिले।
जी।
जी करीम बाबा, आप कहाँ हैं?
साहब साहब मेरी बच्ची को बचा लीजिए साहब। साहब वो हॉस्पिटल में है और डॉक्टर हमसे कोऑपरेट नहीं कर रहे, कह रहे हैं कि ये पुलिस केस है। साहब वो मर जाएगी साहब, उसे बचा लीजिए साहब।
अच्छा प्लीज आप परेशान मत हो, कुछ नहीं होगा आपकी बेटी को। आप मुझे बताएं आप कौन से हॉस्पिटल में? आप फिक्र ना करें, मैं खुद आ रहा हूँ। ओके।
देखें, हम पेशेंट को एडमिट नहीं कर सकते, पहले पुलिस तफ्तीश करेगी उसके बाद ही कुछ होगा।
देखें वो तो अभी जख्मी है, उसे ट्रीटमेंट तो देना कम से कम।
मना कर दिया ना आपको, नहीं हो सकता।
सर आप आप इससे नहीं हो सकता ना, प्लीज कैसे, आप प्लीज जाएं, नहीं हो सकता।
क्या बताया डॉक्टर ने, कुछ बोले?
वही एक बात कि पहले पुलिस तफ्तीश करेगी फिर हम ऑपरेशन करेंगे।
मेरे खुदाया, मेरी बच्ची जिंदगी और मौत की कश्मकश में है और डॉक्टर कुछ बता नहीं रहे। खुदा का वास्ता है मेरी बच्ची को बचा लो, किसी और डॉक्टर से बात कर लो। अरे कुछ तो करो करीम, कुछ तो करो।
क्या करूं मैं, क्या करूं?
अरे मैं क्या करूं?
नया, नया।
हमीद, मुनीब के ससुरालियों को बता दिया था ना कि शाम तक बरी वापस आ जानी चाहिए।
हाँ बात की थी मैंने, लेकिन उनकी बेटी जोना कह रही थी कि उनके घर में ऐसा कोई रिवाज नहीं।
अरे उनके घर के रिवाजों से हमें क्या लेना देना, लड़के वाले हम हैं, हम जो कहेंगे वही होगा। वो लड़की वाले हैं, उन्हें हमारी बात सुननी पड़ेगी।
गजाला, बरी के चक्कर में अपने बेटे का घर बसने से पहले मत उजाड़ देना।
घर बसाने की फिक्र उन लोगों को होनी चाहिए। मैं कह देती हूँ, बरी वापस नहीं आई तो दुल्हन को घर की चौखट नहीं पार करने दूंगी।
अच्छा मुनीब आ गया है, उसके सामने कोई ऐसी बात मत करना।
अस्सलाम वालेकुम अम्मी। अस्सलाम वालेकुम अब्बू।
वालेकुम बेटा, वो गाड़ी की बुकिंग हो गई बेटा?
जी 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 हो गई।
ये कौन सी गाड़ियों की बात हो रही है?
बारात क्या गधे गाड़ी में लेके जाओगी? अरे दूल्हे की गाड़ी और बारातियों की कन्वेंस की बात कर रहा हूं मैं।
भाई दूल्हे की गाड़ी की बात तो समझ आती है, बाकी रहे बाराती तो वो अपने खर्चे पे अपनी गाड़ियों में आएंगे।
गजाला, शादी वाले माहौल को क्यों खराब करने पे तुली हुई हो? मेहमान क्या कहेंगे?
बढ़ाए जाओ खर्चे पे खर्चा, चार दिन की चांदनी है फिर अंधेरी रात है।
अम्मी क्या हो गया आपको? शादी एक दफा होती है और आप हिसाब किताब में पड़ गई हैं। क्या मेरे कोई अरमान नहीं है?
माँ की बात सुन के कैसे बेटे को पतंगे लग जाते हैं। अरे मैं तो बात कहती हूँ डंके की चोट पे, चाहे किसी को बुरा लगता है तो लगे।
फरियाल का फोन आ रहा है। हेलो फरियाल, क्या हुआ फरियाल?
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, तुम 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 रोना तो बंद करो ना मुझे। अच्छा मुझे बताओ ना कहाँ। अच्छा मैं आ रहा हूँ यार, तुम तुम रो मत, मैं आ रहा हूँ।
बता के तो जाओ कहाँ जा रहे हो? दुल्हन घर से भाग गई या काजी मर गया?
क्या ऑल फॉल बकती रहती हो?
घर से बच्चियों के बार बार फोन आ रहे हैं, क्या उम्मीद दिलाऊं समझ नहीं आ रहा।
दुआई कर सकते हैं और क्या हो सकता है।
आप पेशेंट के कौन है?
डॉक्टर साहब मैं इस बच्ची का बाप हूँ।
आप जाके फॉर्मेलिटीज पूरी करें, हम ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं।
क्या ये क्या कह रहे हैं करीम? पहले कुछ और कह रहे थे और अब अचानक राजी हो गए। भाई मेरा दिल बहुत घबरा रहा है।
वहम ना करो मुमताज, इस वक्त इनके ऊपर भरोसा करने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है।
या अल्लाह खैर, मेरी बच्ची की खैर।
हाँ, हाँ, आप आ गए साहब?
जी। आप करीम बाबा आप मेरे साथ आइए, कुछ फॉर्मेलिटीज हैं।
तुम जाओ नाया के पास, मैं इनके साथ जाता हूँ।
आप ही आप बात को क्यों नहीं समझ रही? अगर बाबा को ले जाना होता तो पहले ही आपको ले जाते। मुझे आपके पास क्यों रोकते ताकि मैं आपका ख्याल रख सकूं?
नहीं, कुछ नहीं होगा। कम से कम हॉस्पिटल जाने से ये तो पता चलेगा कि अनाया की तबीयत कैसी है।
आप ये क्या कर रही हैं आप? प्लीज ऐसा मत करें, मैं वैसे ही डरी हूँ, परेशान हूँ, पता नहीं बाबा और अम्मी किस हालत में होंगे, और अब ऊपर से आप भी ये सब कर रहे हो। अच्छा सुने तो सही, क्या कर रही हैं आप, कहाँ जा रही हैं?
क्या सुनो, क्या सुनो तुम्हारी? अच्छा ठीक है, मैं नहीं जा सकती, तुम तो जा सकती हो ना, जाओ तुम, तुम जाके मुझे बताना अनाया की तबीयत कैसी है।
अच्छा एक मिनट, एक मिनट मेरी बात सुने। आप ही आप बात को समझ नहीं रही। अगर मैं चली भी गई तो पीछे से आपके ससुराल वाले आ गए तो उनको आप जानते नहीं किस मिजाज के लोग हैं।
क्या मुसीबत है, क्यों नहीं है कोई हमारी तकलीफ समझने वाला।
टूटे सहारे दिलों के सारे।
पेशेंट की हालत अब खतरे से बाहर है, उन्हें थोड़ी देर में वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाएगा। आप फिर उनसे मुलाकात कर सकते हैं। Thank you.
अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है मेरे मालिक।
ऑफ कोर्स मैं बना लूंगी, तुम जाओ जाके अपना काम करो। Thank you.
Hi mom,
Hello, कहाँ से आ रही हो?
मैं आमिर से मिलने गई थी। रात को उसके ऊपर बहुत बुरा अटैक हुआ। He's badly injured.
ये सब पार्टी में ना आने के बहाने थे।
मैं उसको अपनी आंखों से देख कर आ रही हूँ। उसकी ऐसी हालत बिल्कुल भी नहीं थी कि वो माहिर की एंगेजमेंट में आता।
चलो ठीक है, तुम्हारी बात सही है, लेकिन अब उसके घर आना जाना बंद कर दो तुम।
क्यों?
आमिर के साथ तुम्हारी शादी का फैसला कर चुकी हूँ मैं। जब तक तुम्हारी शादी नहीं होती तुम उसे मिलना जुलना बंद कर दो।
आप इतना कंजर्वेटिव कब से हो गई मॉम?
ब्रॉड माइंडेड होने के साथ मैंने तुम्हें जितना फ्रीडम देना था दिया, लेकिन सोसाइटी में मेरा एक मकाम है, मेरी इज्जत है, मैं उसे इग्नोर नहीं कर सकती हूँ।
लेकिन मॉम,
लेकिन लेकिन कुछ नहीं, जो मैंने कह दिया कह दिया, तुम्हारी भलाई के लिए कह रही हूँ। टेंट्रम मत दिखाओ, जाओ अपने कमरे में।
आजकल के बच्चे।
तो अफसोस हो रहा है आंटी,
बस बेटा क्या कर सकते हैं, मेरे घर की खुशियों को तो पता नहीं किसकी नजर लग गई। एक बेटी की बारात थी और दूसरी दूसरी बेचारी हॉस्पिटल में पड़ी है।
लेकिन मतलब समझ में नहीं आ रहा कि ये सब कैसे हो सकता है। आप लोगों को थोड़ा सा तो ख्याल रखना चाहिए था ना।
मेरा बच्चा जब इम्तिहान आते हैं तो पता थोड़ी होता है कि क्या से क्या हो जाएगा, जो अल्लाह की मर्जी।
खैर मैं आपको अपनी सारी ये बातें करके परेशान नहीं करना चाहता। अंकल किधर हैं? नजर नहीं आ रहे, काफी देर हो गई है।
बेटा उन्होंने कहाँ जाना है, अल्लाह के सिवा हमारी फरियाद सुनी कौन सकता है। सजदे में पड़े होंगे यहीं कहीं, दुआ कर रहे होंगे अपनी बच्चियों के लिए।
अब आप लोगों ने इस वाकये की एफ I R कटवाई? तो काम करता हूँ, मैं जाके एफ I R कटवा के आता हूँ, ठीक है?
जी बेटा, जीते रहो। या अल्लाह रे मालिक।
हाय लुट के बर्बाद हो गई। अरे मैं पहले दिन ही उनकी नीयत को समझ गई थी, आज असलियत खुल के सामने आ गई। हाय मेरे बेटे की शादी बर्बादी में बदल गई। हाय अल्लाह।
कुछ तो होश के नाखून लो। उनके घर में डकैती पड़ी है, बेटी को गोली मार के चले गए। इस हालत में भी वो लोग झूठ बोलेंगे
मैं तुम्हारी बातों में आके उनसे कोई रियायत नहीं करने वाली। मैं फरियाल को तभी कबूल करूंगी जब हमारा बाईस तोले जेवर वापस करेंगे।
क्या? बाईस तोला।
बस चुप कर जाओ, मैंने कह दिया बाईस तोला तो बस बाईस तोला।
बेटा परेशान है, लेकिन तुम्हारा दिमाग जो है ना, तुम अपना शातिर दिमाग चला रही हो। इस वक्त वो लोग बड़ी मजबूरी के हालत में हैं, कम से कम उनकी मजबूरी का कुछ तो ख्याल कर लो गजाला।
मजबूरी? वो जमाने चले गए हमीद जब लोग मजबूरी का ख्याल करते थे, अब तो लोग फायदा उठाते हैं। तो मैं इस दौड़ में पीछे क्यों रहूं?
अफसोस होता है, बहुत अफसोस होता है गजाला। बेटे की शादी खटाई में पड़ गई, लेकिन तुम्हारे जबान की तलखी खत्म नहीं हुई।
Hello,
Hi Sabeen aunty, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, मैं माहिर को फ़ोन कर रही थी, वो फ़ोन नहीं उठा रहा और ना ऑफिस में है। आपके साथ है तो मेरी बात करवा दें।
माहिर तो घर पर नहीं है, ऑफिस में होगा या किसी काम से बाहर निकला होगा। जब फारिग होगा तो तुम्हें कॉल बैक जरूर करेगा। मेरा बेटा इररिस्पॉन्सिबल बिल्कुल नहीं है।
मैंने ऐसा कब कहा? I completely trust him.
क्या बात है, बड़ी खुश लग रही हो। कहीं बाहर जा रहे हो क्या तुम दोनों?
जी, प्लान तो कुछ ऐसा ही था, डिनर पे जाने का सीन था हमारा, अब वो फ़ोन नहीं उठा रहा।
ट्रस्ट करती हो तो डाउट करना छोड़ दो, वो तुम्हें डिनर पर जरूर ले जाएगा।
ठीक है आंटी, आपकी बात हो तो उसे कहिएगा मुझे फ़ोन कर ले, मैं तैयार हो जाती हूँ। ठीक है, खुदा हाफिज़।
बाय।
करीम बाबू, मेरी डॉक्टर से बात हुई है, बस आप मायूस मत होइएगा, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा।
सच पूछे ना साहब, मैं चंद घंटे पहले तक बहुत मायूस था। अल्लाह ने फरिश्ता बनाकर आपको हमारी मदद के लिए भेज दिया। मैं सारी जिंदगी आपका मकरूज रहूंगा साहब।
प्लीज़ करीम चाचा, मैंने जो कुछ भी किया है इंसानियत के नाते किया। और आपकी बेटी माशाल्लाह बहुत बहादुर है, वो पिछले कई घंटों से मौत के साथ लड़ रही है और उसे शिकस्त दे रही है। बस आप फिक्र ना करें और डॉक्टर की ज़्यादा बातों पे ध्यान मत दें, इंशाल्लाह सब बेहतर होगा। मैं एक कॉल ले लूँ। जी अम्मी, अस्सलाम वालेकुम।
हेलो मायर, कहाँ हो तुम?
अम्मी एक इमरजेंसी थी, आ, मुझे हॉस्पिटल आना पड़ा।
गार्ड ने मुझे बता दिया था जब वो गाड़ी पिक करने के लिए गया था। मगर हॉस्पिटल में अभी तक क्यों हो? जल्दी घर पहुंचो, मुनीज़े दो बार फोन कर चुकी है।
उसे कॉल बैक कर लो प्लीज।
जी अम्मी,
ओके।
मुझे जाना होगा, लेकिन कुछ भी हो, कोई भी इमरजेंसी हो, आपने मुझे बताना है।
बहुत बहुत शुक्रिया साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे।
अपना ख्याल रखें। मुझे तुम्हें क्या ज़रूरत थी अम्मी को शिकायत लगाने की? मैं तुम्हें अवॉइड कर रहा हूँ। अरे नहीं यार, ऐसी कोई बात नहीं। हाँ मुझे डिनर याद है, तुम आ जाना बस वहाँ। ओके। हाँ।
हो दिल बेहाल है जरा, टूटी सांसों से है जुड़ा, जाने अंजाम है खुदा, दिल मोहब्बत में है फना। जाने अंजाम है खुदा, दिल मोहब्बत में है फना। अनजान हम अनजान तुम, बेगुनाह सा है ये गुनाह। थोड़ा ईमाने मोहब्बत का भरम तो, थोड़ा ईमाने मोहब्बत का भरम तो।
मुझे पता है ये सब मेरी वजह से होगा। ना मैं उन लोगों से मज़ाहमत करती, ना अनाया की ये हालत होती और ना मेरी शादी टूटती।
आपको अफसोस अनाया आप ही के लिए हो रहा है या फिर अपनी शादी रुकने पर?
मेरे लिए तो ये दोनों हाथ से किसी क़यामत से कम नहीं है।
सब ठीक हो जाएगा आपी। बाबा की कॉल आई थी अभी हॉस्पिटल से, कह रहे थे कि अनाया आपी अब ठीक है, धीरे धीरे सारे हालात कंट्रोल में आ जाएंगे।
मुनीब की अम्मी तो आगे ये चाहती थी कि किसी तरह ये शादी टूट जाए, उनको तो मौका मिल गया शादी खत्म करने का।
जहाँ सास बलाए जान हो ना, वहाँ लड़कियाँ दस बार सोचती है शादी करने से पहले। और आपने जब मुनीब भाई पर भरोसा कर ही लिया है तो हौसला भी रखें।
तुम्हें पता है जोना, इंसान के अंदर एक सबसे बड़ी कमजोरी होती है, जिससे वो मोहब्बत करता है ना, उसकी सब ज़्यादतियाँ सह जाना। मुनीब की मोहब्बत तो अपनी जगह, लेकिन मुझे इस बात का अंदाज़ा है कि वो कानों के बहुत कच्चे हैं। पता नहीं उसकी अम्मी क्या क्या बातें बोल रही होंगी हमारे बारे में।
अनाया आप ही कहती है ना, जो होता है अच्छे के लिए होता है, तो उनकी तरह पॉजिटिव रहे। हाँ।
आगे ससुरालियों की खुशामद करके सिर्फ मिल के आए हो या फिर कुछ दे दिला के आगे?
खुदा का वास्ता है मियाँ, घर में गुस्सा नहीं हूँ कि आपने शिकायतें शुरू कर दी हैं। कोई लिहाज नहीं करती हैं आप बिल्कुल भी।
अरे ससुरालियों का गुस्सा मुझ पे क्यों उतार रहे हो? मैंने क्या किया है? दिन भर लोगों के फोन के जवाब दे दे के मैं थक गई हूँ। सबको शादी टल जाने की वजह जाननी है। गजब खुदा का, तुम्हारे सर पे सेहरा सजाने की ये मनहूस घड़ी देखनी पड़ गई। कुछ बताया है उन्होंने? जेवर सारा लुट गया या अभी कुछ बचा है उनके पास?
अम्मी यहाँ मेरी शादी रुक गई है और आपको जेवर की पड़ी है।
शादी? कैसी शादी? अरे बिना जहेज और जेवर के फक्कड़ खानदान की लड़की मैं नहीं लाने वाली, समझे तुम? बात करते हैं बात से।
जल्दी से ठीक हो जाओ बेटा, तुम्हारी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ।
बेटी को हौसला देने के बजाय तुम उसके सामने रोकर उसे और कमजोर कर रही हो मुमताज।
अच्छा, जिन आंसुओं को आप नहीं रोक सके वो माँ से कह रहे हैं कि वो पहुंच लें। और बस करें ना आप दोनों परेशान होना। देखिए बिल्कुल ठीक हूँ मैं, उठ के बैठ गई हूँ, आपसे बातें कर रही हूँ, और क्या चाहिए?
अल्लाह मेरी उम्र भी तुझे लगा दे मेरी बच्ची, तू वाकई बहुत बहादुर है।
ये बहादुरी भी तो आप ही से ही सीखी है ना बाबा। खुदा ने इतने खूबसूरत रिश्ते दिए, यहाँ तो मौत भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकी।
अच्छा अच्छा, अल्लाह तुम्हें जिंदगी दे। ज्यादा बोलो नहीं, तुम्हारे जख्म अभी कच्चे हैं बेटा, भरे नहीं है। मेरा बेटा जल्दी ठीक हो जाओगी, मेरी शेरनी बेटी है।
बेटी भी तो शेरनी माँ की हो ना।
अच्छा बस हाँ, डॉक्टर ने बोलने से मना किया बेटा।
सोनी सोनी आएगी?
कह रही थी कि तुम्हारे बाबा जब आएंगे वापस फिर आऊंगे। जूस पियोगी बेटा प्लीज?
नहीं माँ, दिल नहीं कह रहा अभी, बस बैठे रहे आप लोग।
क्या अब ऐसे बुत बंदे खड़े रहोगे या कुछ बताओगे कि हम यहाँ क्यों आए हैं?
नूर, मुझे वो लड़की मिल गई।
कहाँ मिल गई? तो कह दिया होता उसको कि अब तुम लेट हो गई हो, पहले आती तो बात बन जाती।
यार प्लीज यार, मजाक की बात नहीं है। तुम्हें पता है उससे मेरी दूसरी मुलाकात कहाँ हुई? हॉस्पिटल आई सी यू में, जब वो मरने वाली थी, और उसे दूसरी बार खोने के खौफ ने एक अजीब सी बेचैनी पैदा कर दी। मुझे ऐसा लगा कि अगर उससे कुछ हो जाएगा तो शायद मैं जी नहीं पाऊंगा। पता है, ऐसी कशिश मैंने आज तक किसी के लिए नहीं महसूस की, किसी के लिए। और अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं।
वो तुम्हें हॉस्पिटल में कैसे मिली और तुम वहां क्या कर रहे थे?
करीम बाबा की बेटी है।
क्या वो करीम बाबा तुम्हारे ड्राइवर? हम्म, तो मैं समझ सकता हूँ, टेंशन बहुत बड़ी है।
हो दिल बेहाल है जरा।
मुनीज़े बेटा, मुनीज़े बेटा, मुनीज़े,
What dad?
क्या हुआ बेटा, तुम अकेली क्यों हो? माहिर कहाँ है?
मुझे क्या पता माहिर कहाँ है।
उन्होंने डिनर पे नहीं जाना था?
I wish आपकी तरह ये बात उसको भी याद होती।
जी अस्सलाम वालेकुम।
सॉरी बेटा, मैं तुमको फ़ोन इसलिए कर रहा था कि डिनर पे नहीं गए तुम। मुनीज़े तुम्हारा इंतज़ार करती रही, तुम्हारा फ़ोन बंद था क्या?
सॉरी अंकल, एक उलझन में घिरा हुआ था। आ, आप फिक्र ना करें, मैं मुनीज़े को मना लूंगा, बस वो मेरे जहन से निकल गया डिनर।
I understand बेटा, बस ये है कि तुम्हें पता है ना मुनीज़े बहुत जज्बाती हैं और आपको पता है आपसे बहुत ज़्यादा उनको एक्सपेक्टेशन है, तो I hope कि तुम उनको फ़ोन करके बेटा ज़रा पूछ लेना मुनीज़े को। ओके,
जी जी हाँ, मैं उससे बात करूंगा, आप फिक्र ना करें।
Thank you.
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। माहिर
जी
कहाँ से आ रहे हो?
नूर के साथ था, सॉरी थोड़ा लेट हो गया।
सॉरी मुझे नहीं कहो, मुनीज़े से कहो। वो बेचारी तुम्हारा इंतजार कर रही थी, तुमने उसे डिसअपॉइंट किया और साथ में मुझे भी।
जी आ, उससे मैं कॉल कर रहा था, उसने मेरी कॉल अटेंड नहीं की।
ऑब्वियसली नहीं करेगी, जो तुमने उसके साथ किया है तो जाहिर है रिएक्शन तो आना ही था ना। कितनी एक्साइटेड थी तुम्हारे साथ डिनर पर जाने के लिए, तुमने उसका दिल तोड़ दिया।
बेटा, हमदर्दी करना कोई गलत बात नहीं, लेकिन इंसान इतना भी सॉफ्ट हार्टेड ना हो कि दूसरों के लिए अपने ही रिश्तों को इग्नोर करे, जिनको सबसे ज्यादा तुम्हारी तवज्जो और वक्त की जरूरत है।
जी अम्मी, आप बात ठीक करें, लेकिन मैं वहीं था जहां मेरी ज़रूरत थी। और वैसे भी हर रिश्ता अपनी जगह तो इम्पोर्टेंट होता है, और ख़ास तौर पे जब इंसानियत की बात आती है तो फिर I don't think कि अपने और पराये के बारे में सोचना चाहिए। करीम बाबा को मेरी ज़रूरत थी, परेशान थे, मैंने उनकी मदद की। एनीवेज, मैं चेंज करने जा।
ठीक है बेटे।
हो दिल बेहाल है जरा, टूटी सांसों से है जुड़ा, जाने अंजाम है खुदा, दिल मोहब्बत में है फना, जाने अंजाम है खुदा, दिल मोहब्बत में है फना, अनजान हम अनजान तुम, बेगुनाह सा है ये गुनाह। फिर जो हुए वो।